Hello everyone, welcome in our chemistry class and आज हम देखेंगे geometry and shape of water, ठीक है। इसका हाइब्रिडाइजेशन और bond angle भी हम साथ में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले वाटर का हम बनाएंगे Lewis structure. वाटर का फॉर्मूला क्या होता है, h2o, ठीक है। तो Lewis structure बनाएंगे, उसके लिए हमें निकालना पड़ेगा वैलेंस इलेक्ट्रॉन। तो हाइड्रोजन के पास वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितना होता है, वन, कितना है टू, ठीक है। प्लस ऑक्सीजन का वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितना होता है, सिक्स। टोटल कितना आ जाएगा हमारे पास, एट वैलेंस इलेक्ट्रॉन इसके पास होता है, ठीक है। तो अब हम बनाएंगे इसका Lewis structure. सेंट्रल एटम हमारा क्या होगा, ऑक्सीजन, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव, ठीक है। तो बीच में हो गया ऑक्सीजन। अब दो हाइड्रोजन है तो उसको हम पहले सिंगल बॉन्ड से अटैच कर देंगे। हाइड्रोजन एक ही बॉन्ड बनाता है, single bond H, single bond H, ठीक है। अब काउंटिंग करेंगे हम, टोटल कितने इलेक्ट्रॉन है, one two three four, eight minus four, total कितना बचेगा हमारे पास, फोर। ये दोनों हमारे बॉन्ड पेयर हो गए, ठीक है। जो बॉन्ड बनाने में इलेक्ट्रॉन है उसको हम बॉन्ड पेयर बोलते हैं। तो दो यहाँ पे बॉन्ड पेयर हो गए, फोर का मतलब यहाँ पे हो जाएगा दो लोन पेयर, ठीक है। तो यहाँ पे दो लोन पेयर होता है ऑक्सीजन के पास। अब इसका निकालेंगे हम हाइब्रिडाइजेशन। हाइब्रिडाइजेशन कैसे निकालते हैं, हाइब्रिडाइजेशन में हम देखते हैं सिग्मा बॉन्ड, ठीक है, प्लस लोन पेयर, ठीक है। तो सिंगल बॉन्ड को हम बोलते हैं सिग्मा बॉन्ड। और लोन पेयर इसके पास कितना है, एक यहाँ पे है देखिए, और एक यहाँ पे है, दो लोन पेयर है, ठीक है। तो हो जाएगा two sigma plus two lone pair, ठीक है। टोटल कितना आ जाएगा, फोर। तो इसका हाइब्रिडाइजेशन होता है ऑक्सीजन का एस पी थ्री, ठीक है। फोर होता है तो एस पी थ्री hybridization होता है, थ्री होता है तो एस पी टू होता है, टू होता है तो एस पी होता है। तो इसका हाइब्रिडाइजेशन कितना हो जाएगा, एस पी थ्री, ठीक है। अब निकालेंगे steric number. Steric number हमारा क्या होता है, bond pair plus lone pair, ठीक है। तो बॉन्ड पेयर कितना है, टू, एंड लोन पेयर भी कितना है, टू, टोटल आ जाएगा फोर। steric number फोर का geometry होता है टेट्राहेड्रल, ठीक है, geometry, ठीक है, टेट्राहेड्रल। बट वाटर का जो होता है उसको हम डिस्टॉर्टेड टेट्राहेड्रल भी बोलते हैं। geometry क्या हो जाएगा, टेट्राहेड्रल, ठीक है। एंड shape इसका क्या होगा, अभी हम shape इसका निकालना, ठीक है। geometry क्या होगा, ये हो गया ऑक्सीजन, ठीक है। यहाँ पे हम दो लोन पेयर हैं, ये हो गया एक लोन पेयर यहाँ पर, एक हो गया यहाँ, ठीक है। Then single bond hydrogen, single bond hydrogen, ठीक है। ये हो गया टेट्राहेड्रल geometry यहाँ पे हो गया, ठीक है। लेकिन यहाँ पे दो लोन पेयर है, लोन पेयर की वजह से रिपल्सन होता है, ठीक है। तो इसको हम बोलते हैं डिस्टॉर्टेड टेट्राहेड्रल, मतलब थोड़ा सा खराब हो गया है, डिस्टॉर्टेड टेट्राहेड्रल, ठीक है, इसको टेट्राहेड्रल या फिर हम डिस्टॉर्टेड टेट्राहेड्रल बोलते हैं, ठीक है। इसका shape क्या होता है, देखिए geometry में हम lone pair plus bond pair देखते हैं, लेकिन shape में लोन पेयर को हटा देते हैं, केवल बॉन्ड पेयर यहाँ पे देखेंगे, ठीक है। तो ये इतना हट जाएगा तो क्या बचेगा, ऐसे हमारा v shape बनेगा, ऐसे इस तरह का, ऐसे यहाँ पे देखिए ये हाइड्रोजन दो है, बीच में ऑक्सीजन है, तो इसकी geometry होती है v shape, ठीक है, या फिर हम इसको बोलते हैं बेंट, या फिर हम इसको एंगुलर भी बोलते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे लोन पेयर लोन पेयर का रिपल्सन होगा, ठीक है, तो इसका जो bond angle है वो घट के कम हो जाता है, अमोनिया से भी कम हो जाता है। तो इसका bond angle कितना होता है, bond angle, इसका bond angle होता है 104.5 डिग्री, ठीक है। इन दोनों के बीच का bond angle कितना हो जाएगा, सॉरी ये तो लोन पेयर है, इसके और इसके बीच का bond angle कितना होगा, 104.5 डिग्री, ये होता है इसका bond angle.